हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का स्वागत है। आज हम आप सभी को अंग्रेजी में application लिखने का तरीका क्या होता है और किस तरह से आप बोर्ड के एग्ज़ाम में application लिखें जिससे एग्ज़ामिनर खुश होकर पूरा का पूरा नंबर दे और आपका एक नंबर भी ना काटे। तो आज आप सभी को application for concession in fees यानी कि फ़ीस के माफ़ी के लिए या छूट के लिए application अपने प्रिंसिपल को या अपने विद्यालय में किस प्रकार से application लिखेंगे, उसका एक फॉर्मेट होता है। उसी फॉर्मेट में आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में application लिखना है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो इसी प्रकार का वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे देखिए, आप किस फॉर्मेट में बोर्ड के एग्ज़ाम में आप application लिखेंगे। जब भी आपको application लिखना रहेगा तो सबसे पहले यहाँ पे लिखिएगा टू, ठीक, यहाँ टू लिख दीजिएगा। फिर इसके बाद इस लाइन को छोड़ के यहाँ से आप लिख दीजिएगा the principal, जिसको लिखना होगा उसको लिख दीजिएगा the principal, principal, to the principal. यहाँ पे कामा दीजिएगा। कामा देने के बाद यहाँ से अपने कॉलेज का नाम लिख दीजिएगा। चलिए यहाँ पे हम एक कॉलेज का नाम डी ए भी दे देते हैं, ठीक है, इंटर कॉलेज, कॉलेज का नाम अपना दे सकते हैं, कोई भी कॉलेज, कॉलेज, कामा कीजिएगा। फिर अपने जिले, जिला डाल दीजिएगा। जैसे यहाँ पे हम डाल देते हैं अलीगढ़, क्या डाल देते हैं, अलीगढ़, अलीगढ़, ठीक है। और यहाँ पे फुल स्टॉप कर दीजिएगा, ठीक। सबसे पहले आपको प्रिंसिपल लिखना है और यहाँ पे कॉलेज का नाम। अब देखिए इसके बाद यहाँ से लाइन छोड़ दीजिएगा। इसके बाद यहाँ से लिखिएगा सब्जेक्ट, ठीक है, क्या लिखेंगे यहाँ से, सब्जेक्ट लिखिएगा, सब्जेक्ट। अब सब्जेक्ट में क्या करना है कि किस पे आप application लिख रहे हैं, तो लिख रहे हैं आप application, application for concession in fee, ठीक है, फीस, ठीक है। आप ये सब्जेक्ट में यानी जिस पे आप application लिखना रहता है उस सब्जेक्ट के रूप में इसको डाल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए अब आपको क्या करना है, इसके नीचे से जो यहाँ टू लिखे हैं सब्जेक्ट लिखे, इसके नीचे से देखिए जिस फॉर्मेट में बता रहे हैं उसी फॉर्मेट आप बोर्ड के एग्जाम application को लिखिएगा। इसके नीचे से यहाँ से लिखिएगा सर और यहाँ पे दे दीजिएगा कामा। कामा देने के, देने के बाद अब देखिए इसके आगे जैसे लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, यहाँ से है ना, यहाँ से इसके लाइन से, जैसे ये लाइन है तो हम इसके नीचे से यहाँ से लिखना प्रारंभ कीजिएगा। अब देखिए आपको लिखना क्या है, लिखिएगा मोस्ट रेस्पेक्टफुली, respectfully, ठीक है, कामा दीजिएगा, आई बेग टू से डैट, ठीक है, डैट लिखिएगा। फिर इसके बाद आपको क्या करना है कि लिखिएगा I am, I am, ठीक है, यहाँ तक I am लिख लीजिएगा, यहाँ तक I am, ठीक है। चलिए यहाँ से दे-, देखिए यहाँ पर लाइन कंप्लीट नहीं हुआ है, फुल स्टॉप नहीं आ रहा है, तो अब आपको लिखना रहेगा तो यहाँ जो सर लिखे इसके नीचे से लिखिएगा, तो I am a student, student जैसे बता रही इसी, इसी फॉर्मेट में लिखिएगा आप, ठीक है, ऑफ क्लास, क्लास, ठीक है, यक्स डी लिख दीजिए। यक्स डी मतलब क्लास जैसे नाइन्थ में होगा तो नाइन्थ, टेंथ में होगा टेंथ, इस तरह आप डाल दीजिएगा, फुल स्टॉप कर लीजिए। अब इसके आगे लिखिएगा my father, my father is a poor, ठीक। अब यहाँ लिख लीजिए, देखिए यहाँ फुल स्टॉप नहीं हो रहा है ना, तो अब यहाँ से लिखिएगा, यहाँ से प्रारंभ कीजिएगा, जैसे बता रहा हूँ आप देखते रहिए आप, और अपने कॉपी पे से लिख भी लीजिए, poor shopkeeper, shopkeeper and he is, he is unable to pay the fee, ठीक है। और यहाँ पे देखिए फुल स्टॉप हो जाएगा अपना, यहाँ फुल देखिए यहाँ पे जैसे फुल स्टॉप हो जाएगा। अब फुल स्टॉप होने के बाद अब जब आपको लिखना होगा तो इसके नीचे से देखिए जब फुल स्टॉप हो जाएगा ना, वहाँ के यहाँ फुल स्टॉप हो गया, तो अब आपको लिखना है तो इसके यहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिए, जहाँ से मोस्ट स्टार्ट किया वहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिएगा। यहाँ पे लिखिएगा लास्ट ईयर और कामा कर लीजिएगा, I enjoyed, I enjoyed free ship, free ship, और यहाँ फुल स्टॉप कर दीजिए और लिखिए आई गॉट गुड, ठीक, I got good लिख दीजिएगा। अब लिखने के बाद देखिए अब आपको कैसे लिखना है, मार्क्स। चलिए देखिए यहाँ फुल स्टॉप नहीं है तो अब यहाँ से लिखिएगा मार्क्स, मार्क्स इन क्लास, अब क्लास लिख दीजिएगा अपना, कौन सा क्लास, एक्स डी मतलब 10 लिख दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे फुल स्टॉप कर दीजिएगा। अब देखिए जैसे यहाँ पे फुल स्टॉप हो जाएगा तो अब आपको कैसे लिखना है, अब लाइन छोड़ दीजिएगा और यहाँ से लिखिएगा, जैसे लास्ट इस, अ, समाप्त हो रहा है यहाँ से लिखना प्रारंभ करेंगे। यहाँ से लिखेंगे, लिखेंगे I comma therefore, therefore comma requested, requested you to you to grant me grant me full fee full fee. चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं फुल फी, यहाँ पे लिखिए फुल फी, फुल फी हो गया। अब देखिए, अब इसके आगे कैसे लिखना है, फुल फी लिखने के बाद कंसेशन लिखिएगा, full fee concession, concession, concession और फुल स्टॉप कर दीजिएगा, ठीक है। अब इस देखिए फुल स्टॉप हो गया। अब इसके आगे लाइन छोड़ के लिखना है आपको, तो यहाँ से लिखिएगा I shall, I shall fee highly, fee highly, highly obliged to you, to you, ठीक, यहाँ फुल स्टॉप कर दीजिएगा। अब देखिए, अब आपके इसके बाद क्या करना रहेगा, लास्ट में यहाँ तक हो गया कंप्लीट आपका। अब लास्ट में देखिए आपको लिखना रहेगा ना, तो लाइन छोड़ के यहाँ पर कोने में लिखिएगा, लिखिएगा एक दो लाइन छोड़ लीजिएगा और ये लिखिएगा योर, योर्स लिख दीजिएगा ना, योर्स ओबिडेंटली, एंटली, ओबिडेंटली। अब यहाँ पे देखिए नाम तो लिखना नहीं है, आप लिख सकते हैं यक्स वाई जेड, और यहाँ पे चाहे तो आप क्लास लिख दीजिएगा, नहीं भी क्लास लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। जैसे यक्स डी यक्स डी लिखे तो आप यहाँ पे class X D, class X D की जगह पे आप कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे नाइन्थ में लिखे, लिख रहे होंगे तो नाइन्थ का लिख दीजिएगा एक्स, जैसे लिखना होगा बस यहाँ पे क्लास अपना लिख सकते हैं और नहीं भी लिख सकते हैं। देखिए बोर्ड के एग्जाम में कभी नाम नहीं लिखा जाता है, इसलिए आप भूल के भी यहाँ पे नाम मत लिख लीजिएगा, खाली एक्स वाई जेड लिख सकते हैं। यहाँ पे कोई अभी अक्षर का यूज कर सकते हैं, लेकिन नाम नहीं लिखा जाता है। और लास्ट स्टेट में अब देखिए आपको क्या करना रहेगा, यहाँ पे आप अपना डेट डाल सकते हैं, डेट यानी किस तारीख को ये application लिख रहे हैं, आप यहाँ पे डेट डाल दीजिएगा और ये पूरा आपका क्या हो जाएगा, application कंप्लीट हो जाएगा। तो application for concession in fees यानी फीस में छूट के लिए आपको जो application लिखना है उसका तरीका क्या है, आपको पूरा डिटेल में तरीका बताए हैं। अभी तक इस वीडियो को कंप्लीट नहीं देखे हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा और इस application को आप ज़रूर लिख लीजिए। ये 2025 के बोर्ड के एग्ज़ाम में ये application आपको ज़रूर देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें और इसी प्रकार का वीडियो प्राप्त करने के लिए आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।